हाय फ्रेंड्स, मैं वीके चित्रांगन और मैं आपका आपके ही चैनल gyansindhucoachingclasses पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको 18 बाई 18 के वर्ग में एक कमल के फूल पर एक इकाई में आलेखन बनाना सिखाएंगे। तो सबसे पहले हम कमल के फ्लावर को कुछ इस प्रकार से बना लेंगे आसानी से और आराम से इस प्रकार से इसको हम धीरे-धीरे ड्रॉ करेंगे। जिस प्रकार से इस समय हम ड्रॉ कर रहे हैं, एक एक लाइन बारीकी से आपको देखनी है और ड्रॉ करनी है। इस प्रकार से फ्लावर को ड्रॉ करने के पश्चात ऊपर हल्की सी कर्व लाइनों के माध्यम से हम इसको कंप्लीट करेंगे और कंप्लीट करने के बाद इसमें हम कुछ लयात्मक यानी कि हल्का सा झुकी हुई, ठीक है, इसकी जो शाखाएं बनाएंगे उसमें लय होनी चाहिए। जिस प्रकार से हम इस समय आपके देख रहे होंगे इसकी शाखा को हमने बनाया है, सेम ऐसे ही लयात्मक शाखाएं आपको वहाँ पर बनानी होंगी। और जैसा कि बोर्ड परीक्षाओं में अक्सर पूछा जाता है कि मौलिक इकाई में आप एक इकाई में, मौलिक एक इकाई में कार्य पूर्ण कीजिए, तो इस आलेखन को हमने पूर्ण रूप से एक ही इकाई में बनाया है। सेम इसी तरह से दूसरी शाखा को हम कर्व करके हल्का सा झुका करके एक ही साइड में हमको प्रत्येक शाखा को झुकाना है, जैसे कि हमने झुकाया है। और फिर इस प्रकार से हम लीफ बनाए, लीव्स बनाएंगे, पत्ती कुछ धनुष टाइप की एक लाइन बनाई है। फिर उसके बाद ऊपर से इसको इस प्रकार से कर्व लाइनों के माध्यम से ढक देना है। फिर इस प्रकार नीचे का एरिया कुछ हमको इधर रिक्त लग रहा है, तो इसको भी हम कुछ कर्व लाइन से ही कुछ इस प्रकार से लाइन बनाएंगे कि आराम से झुकाव हमारा आ जाए और नीचे एक कली बना देंगे सिंपल सी। यहाँ पर एक पत्ती बनाएंगे छोटी सी और इसके ऊपर अगर हम बात करते हैं तो एक और शाखा हम निकालेंगे और यहाँ पर एक लीव्स और बनाएंगे। सेम जैसी नीचे हमने बनाई है सेम वैसी ही लीव्स हम यहाँ पर आप बना लेंगे। और बनाने के बाद इसमें बीच में कुछ स्पेस बचा हुआ है तो उसमें कुछ डिजाइंस, पत्तियाँ और गोल शेप की लाइनें जो है ड्रॉ कर देंगे। यहाँ पर जैसे कि इस समय हम ड्रॉ कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। और ऊपर एक स्पेस बचा हुआ है तो यहाँ पर हम कमल का फ्लावर ड्रॉ कर लेंगे। इस प्रकार से हमारा जो आलेखन है इसकी आउटलाइन लगभग क्लियर हो चुकी है।
अब हम कलर करेंगे। कलर के लिए हमने तीन रंग लिए हैं, जैसा कि आप देख रहे होंगे। आ, एक रेड कलर है और नीला और पीला, तीन कलर हमने लिए हैं। तीन रंगों के माध्यम से पूरे फ्लावर को हम कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले जो हम धरातल में रंग लगा रहे हैं, तो इसको हमने बनाने के लिए रेड और ब्लू कलर को आपस में मिक्स किया है, जिससे हमारा ये बैंगनी कलर, डार्क बैंगनी कलर बना हुआ है। और इसमें से इसमें हल्का सा मैंने नीला कलर और ज़्यादा रखा है और रेड को, रेड की, रेड की मात्रा कम की है, जिससे ये हमारा डार्क बैंगनी कलर बना है, जिससे हम इसकी, इसका बैकग्राउंड धरातल कलर कर लेंगे सिंपल सा, जैसे आप देख रहे हैं हमने किया है या हम कर रहे हैं। पूरा धरातल हो जाने पर इसकी पत्तियां और फूल इत्यादि हम कलर करेंगे। ऐसा करिए, आप लोग इसे जितना अधिक हो सके अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे कि इसका लाभ प्रत्येक उस बच्चे को मिल सके जिसकी, जिसको इसकी आवश्यकता है। धरातल को कलर करते समय ये ध्यान रखें कि ब्रश जो हम यूज कर रहे हैं इस समय, ब्रश का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये ब्रश आपका तीन से चार नंबर ब्रश है, रोल ब्रश के नाम से इसे हम जानते हैं। अच्छा, रोल ब्रश, ब्रश जो होता है आगे की तरफ नुकीला होता है और आ, नीचे की साइड मोटा होता है। तो इसको हम जहाँ पर जितना चाहें पतला चला सकते हैं और जितना चाहें उतना मोटा चला सकते हैं। इन बातों का आप ध्यान रखें। अब हम फ्लावर को कलर कर रहे हैं, तो फ्लावर के लिए मैंने सिंपल सा गुलाबी कलर लिया है और फ्लावर के जो साइड साइड भाग हैं उनको हमने कर लिया है, डार्क कर लिया। फिर इसको हम अंदर से फिल कर देंगे, आराम से हमारा हो जाता है। क्योंकि पहले साइड भाग इसलिए हम करते हैं क्योंकि बाहर कलर निकलने ना पाए, इसलिए आराम से इसको इसी प्रकार से हम करके फिर अंदर फिल करेंगे। फिल करने के बाद इसमें हल्का सा मैंने येलो कलर लगा रखा है, ठीक है। आ, इसको आराम से करेंगे और सेकंड लेयर इसके ऊपर इसलिए करते हैं क्योंकि इसमें जो ब्रश के पैचेज हैं, धब्बे हैं, वो नज़र ना आए।
अब इसके ऊपर आराम से हम येलो कलर जो है फिल करेंगे और इसके बाद हमने कली करना स्टार्ट किया है। मतलब जितने भी हमारे फ्लावर्स कलियां हैं उनको हम इसी रंग से, एक ही रंग से करेंगे। और हल्का सा लाइट देने के लिए मैंने येलो कलर का प्रयोग किया है फ्लावर पर, जिससे कि हमारा फ्लावर हाईलाइट होगा। ये ध्यान रखें, अगर हमारा धरातल डार्क है तो हम लाइट कलर का इस्तेमाल फ्लावर्स और पत्तियों में करेंगे। अगर हमने फ्लावर्स और पत्तियां डार्क करनी है तो हमारा जो धरातल है वो लाइट होना चाहिए, तभी हमारा फ्लावर जो है एकदम से हमारे सामने निकल के आएगा अच्छा सा। ऐसी वीडियोज लगभग हम अक्सर रेगुलर देने की कोशिश करेंगे आपको। ऊपर का भी फ्लावर सेम जैसे हमने नीचे किया है ऐसे ही कर लेना है, जैसे हम कर रहे हैं इस समय। देखिए, जब तक आप हमारी पूरी वीडियोज को स्टेप।